तो आईटी खिलाफ Congress का प्रदर्शन, Bhopal और Raipur में कार्यकर्ता प्रदर्शन करेंगे, आईटी दफ्तर के बाहर प्रदर्शन करेंगे। आईटी ने युवा Congress के बैंक अकाउंट फ्रीज किए थे, कुछ Congress नेताओं के भी खाते फ्रीज हुए थे। प्रदर्शन में विधायक और पदाधिकारी भी शामिल होंगे। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Bhopal और Raipur में कार्यकर्ता प्रदर्शन करेंगे। आईटी ने युवा Congress के बैंक अकाउंट फ्रीज किए थे, कुछ Congress नेताओं के भी खाते फ्रीज किए गए थे। प्रदर्शन में विधायक और पदाधिकारी भी शामिल होंगे। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां Congress पार्टी आज Bhopal और Raipur में प्रदर्शन करने जा रही है। दोनों प्रदेशों में ये प्रदर्शन देखने को मिलेगा। आईटी दफ्तर के बाहर प्रदर्शन Congress पार्टी के कार्यकर्ता करेंगे, इसमें विधायक भी Congress पार्टी के शामिल होंगे। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे दो सहयोगी जुड़ गए हैं। एक तरफ जहां अतुल जुड़े हुए हैं राजधानी Bhopal से, तो वहीं दूसरी तरफ Raipur से मेरे सहयोगी अंकुश भी सीधा जुड़ गए हैं। सबसे पहले अतुल के पास चलते हैं। अतुल, जरा बताइए, आज Bhopal में जिस तरीके से Congress पार्टी प्रदर्शन करने वाली है, क्या कारण है और क्या कौन-कौन इसमें शामिल होने जा रहा है?
देखिए, पूरा मामला इनकम टैक्स से जुड़ा हुआ है और 2018-19 का Congress ने 45 दिन लेट इनकम टैक्स भरा था, उसको लेके आयकर विभाग की ये बड़ी कार्रवाई रही है। देखिए, युवा Congress के और एआईसीसी के ये खाते फ्रीज कर दिए गए हैं, जिसके बाद से Congress ये आरोप लगा रही है कि आयकर विभाग जो है बीजेपी के इशारे पे काम कर रही है और लोकसभा चुनाव के पहले हमारे खाते फ्रीज कर दिए गए हैं ताकि हम लोकसभा चुनाव के दौरान आर्थिक कमी से जूझे। बहरहाल अगर हम देखें तो राजधानी Bhopal की हम बात करें तो पीसीसी चीफ Jitu Patwari के नेतृत्व में आज आयकर विभाग के बाहर लगभग साढ़े ग्यारह बजे के करीब तमाम Congress के जो कार्यकर्ता हैं वो इकट्ठे होंगे और विरोध प्रदर्शन करेंगे। देखिए, जिस तरीके से आयकर विभाग ने ये आरोप, ये नोटिस थमाया था और नोटिस में ये कहा था कि लगभग 45 दिन लेट आयकर टैक्स भरा है Congress ने, जिसके बाद 215 करोड़ रुपए के लगभग का जो है पूरी जो है टैक्स की बात की गई थी। लेकिन उसके बाद जब फ्रीज किए गए, अब Congress न्यायालय में है और Congress के तमाम जो नेता वो ये बात पे आरोप लगा रहे हैं कि जब पूरा जो विवाद है, जो पूरा जो मसला है वो जब कोर्ट में है तो उसके बीच में फ्रीज खाता जो किया गया है वो एक राजनीतिक षड्यंत्र के तहत किया गया है। बहरहाल लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव के पहले जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि देश के अंदर अलग-अलग मुद्दों के ऊपर सियासत खड़ी हो रही है, अलग-अलग मुद्दे उठाए जा रहे हैं, ऐसे में आयकर विभाग के ऊपर Congress का एक गंभीर आरोप है और आज तमाम जो Congress के कार्यकर्ता हैं वो राजधानी Bhopal के आयकर विभाग में इकट्ठा होंगे और प्रदर्शन करते हुए दिखाई देंगे।
ठीक है,
साथ में जिस तरीके से देखिए इनका साफ तौर पे Jitu Patwari का यह कहना है कि क्योंकि लोकसभा चुनाव है, हमें इससे आर्थिक कमी से जूझने की कोशिश जो है बीजेपी की तरफ से करवाई जा रही है। जनता के दरबार में जाएंगे और जनता के बीच में जाके बात रखेंगे ताकि ये बात स्पष्ट हो सके कि Congress को किस तरीके से दबाया जा रहा है।
हम्म, ठीक है। लेकिन अंकुश, अंकुश आप प्रदर्शन की बात तो चल रही है, हालांकि ये जो फ्रीज लगे थे, फ्रीज को तो हटा लिया गया है फिलहाल के लिए, उसके बावजूद इस तरीके का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। Raipur में Congress पार्टी की किस तरीके की तैयारी दिखाई दे रही है?
देखिए, मध्य प्रदेश में जिस तरीके से Congress पार्टी प्रदर्शन करेगी, कमोबेश उसी तर्ज पर छत्तीसगढ़ में भी प्लानिंग की गई है। अभी हाल ही में पीसीसी चीफ दीपक बैज जो हैं वो Raipur लौटे हैं और Raipur लौटने के बाद उन्होंने स्पष्ट तौर पर ऐलान किया है कि ये जो आंदोलन है ये प्रादेशिक आंदोलन रहेगा। सभी जिला मुख्यालयों पर अलग अलग विधायकों को जिम्मेदारी दी गई है कि वो अपने अपने क्षेत्रों में मौजूद रहेंगे। और प्रदेश स्तर की अगर बात करें तो प्रदेश में पीसीसी चीफ दीपक बैज के नेतृत्व में युवक Congress के जो पदाधिकारी हैं और युवक Congress के जो कार्यकर्ता हैं वो इनकम टैक्स ऑफिस के बाहर बैठकर ये पूरा प्रदर्शन करेंगे। इस प्रदर्शन के दौरान विरोध इसी बात का है कि उनके खाते क्यों सीज किए गए। जिस तरीके से लोकसभा चुनाव सर पर है और लोकसभा चुनाव की तैयारियों में राजनीतिक दल जुटे हुए हैं, उस तरीके उसी तैयारी में Congress पार्टी भी है। ऐसे में युवक Congress Congress पार्टी का सबसे मजबूत धड़ा माना जाता है और इस मजबूत धड़े के कांधों पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी यह है कि उनको पूरे प्रदेश भर में Congress पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता हैं उनको एकजुट करना है। एकजुट करने के साथ साथ लोकसभा चुनाव की चुनावी मैदान में सबको मजबूती से खड़ा करना है।
हम्म
और इसी दौरान अगर उनके खाते सीज कर दिए गए हैं तो स्वाभाविक तौर पर आर्थिक परेशानियाँ जो है वो कहीं ना कहीं आ, होते हुए दिखाई देंगी। इसी बात का ये विरोध किया जा रहा है।
हम्म
इसके पहले अगर हम बात करें तो पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी इस बात का विरोध दर्ज दर्ज करा चुके हैं। विधानसभा सत्र के दौरान भी उन्होंने ये बात उठाई थी और इस बात को उठाने के बाद उन्होंने सीधे तौर पर केंद्र सरकार पर यह आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार चाहती ही नहीं कि विपक्षी दल जो है, देश में विपक्षी दल हो और केंद्र सरकार विपक्षी दलों पर दमनकारी नीति अपना रही है।
हाँ।
दमनकारी नीति के आरोप के साथ साथ केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का भी आरोप जो है Congress पार्टी यहाँ पर लगाती हुई नजर आ रही है और इन्हीं आरोपों के साथ आज बड़ा प्रदर्शन।
ठीक। हम्म दिल्ली में अजय माकन ने भी कहा था कि अगर हमारे अकाउंट ऐसे फ्रीज रहेंगे तो फिर हमारे पास तो आ, स्टाफ को सैलरी देने से लेकर बिजली का बिल और इन सब चीज़ों को लेकर भी पैसे नहीं रहेगा। हालांकि इस फ्रीज को बाद में हटा लिया गया है और अब इसमें आगे, आगे पूरा मामला कोर्ट में जिस तरीके से अतुल ने भी बताया उसमें क्या कुछ होता है ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल दोनों सहयोगियों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।